हेलो गाइस, मैं Varsha Rani, welcome back to my YouTube channel. तो गाइस, आज मैं आप लोगों को बहुत ही सिंपल सा hairstyle बताने जा रही हूँ। तो आप लोग ये hairstyle ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप लोगों को मेरा hairstyle कैसा लगा। तो गाइस, सबसे पहले आप लोगों को एक पोनीटेल बना लेना है, उसे फिर दो सेक्शन में डिवाइड कर लीजिएगा इस तरह से, और एकदम भी अपने बालों को टेंगल फ्री कर लीजिएगा इस तरह, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। दो भागों में डिवाइड करने के बाद अच्छे से बालों को कॉम्ब कर लीजिए, बिल्कुल भी इसमें टेंगल नहीं होना चाहिए। फिर एक मीडियम साइज का क्लचर लीजिए इस टाइप का, देखिए। फिर इसे बीच में टक कर लीजिए। टक करने के बाद आप अच्छे से इसे टाइटली टक कीजिएगा ताकि ये खुले ना। आप लोग देख लीजिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ, बस इस तरह से आप लोगों को करना है। और ये आगे का जो बाल मैंने लिया है उसे अच्छे से कॉम्ब कर लीजिए, बिल्कुल भी इसमें टेंगल नहीं होना चाहिए। ये देखिए गाइस, और इसे टू सेक्शन में डिवाइड करके इस तरह से ट्विस्ट करिए, जिस तरह से मैं ट्विस्ट कर रही हूँ इस तरह से आप लोगों को ट्विस्ट करना है पूरे बालों को एकदम। और गाइस, अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है गाइस। तो ये देखिए, इस तरह से पूरे बालों को आप लोगों को ट्विस्ट करना है और उसके बाद ट्विस्ट करते रहिए पूरा। ये देखिए, मेरा एक साइड का कंप्लीट हो गया है। इस तरह से पूरा ट्विस्ट करते हुए पूरे बालों को एकदम राउंड राउंड आप लोगों को घुमा लेना है। ये देखिए गाइस, इस तरह से आप लोगों को नीचे की ओर ले जाना है पूरे बालों को। और इस तरह से ये जो बाल बचा हुआ है इसे अच्छे से आप सेपरेट कर लीजिए। और ये देखिए, पूरा राउंड राउंड बाल को ले जा कर के आपको इसी क्लचर में टक कर देना है। अगर आप लोगों का बाल यहाँ तक आ रहा है तो इसी क्लचर में आप लोग टक कीजिए, नहीं तो आप जूरा पिन की हेल्प से भी इसे सिक्योर कर सकते हैं। मैं इसमें ही मेरा बाल अटैच हो गया है तो मैं अपने क्लचर में ही इसे टक कर दे रही हूँ। ये देखिए गाइस, इस तरह से आप लोगों को कर लेना है पूरा। फिर नीचे के बालों को भी उसी तरह से आप लोगों को ट्विस्ट करना है। पहले अच्छे से कॉम्ब कर लीजिए, टेंगल फ्री हो जाएगा सारे बाल। तो उसे दो सेक्शन में फिर से डिवाइड करके इस तरह से आप लोगों को ओवरलैप करते हुए ट्विस्ट करना है। इस तरह से पूरे बालों को ट्विस्ट कीजिए। ये देखिए गाइस, और प्लीज़ गाइस आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए नहीं भूलिएगा।
तो ये देखिए गाइस, इस तरह से आप लोगों को करना है। और गाइस आप ये वाला hairstyle बनाइए, आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा। आप लोग जैसे कहीं भी मार्केट जा रहे हैं तो आप लोग ये वाला hairstyle करके जाइएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। और गाइस ये वाला आपका hairstyle जो है ज़रा सा भी हिलेगा नहीं, खुलेगा भी नहीं, एकदम टाइटली आप लोग का बन बन के कंप्लीट होगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए गाइस, इस तरह से पूरे बालों को ट्विस्ट करके इसे भी पूरे बालों में क्लचर की तरफ से पूरा राउंड राउंड घुमा देना है। एकदम इजी सा hairstyle है, आप लोग बनाइएगा तो तुरंत बन जाएगा, एकदम फटाफट बन जाएगा, पाँच मिनट में कंप्लीट हो जाएगा बन करके। ये देखिए फिर मैं इस साइड जूड़ा पिन की हेल्प से इसे सिक्योर कर रही हूँ। ये देखिए बस आप लोगों का बन बन के कंप्लीट हो गया है, बहुत ही अच्छा लगेगा देखने में। आप लोग चाहें तो यहाँ पे बटरफ्लाई वाला भी क्लचर लगा सकते हैं, तो आपका जूड़ा देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। ये देखिए इस तरह से मेरा hair bun बन के कंप्लीट हो गया। तो गाइज़ आप लोगों को कैसा लगा मेरा hairstyle कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Bye bye.